कि वाकई नए सदन में इस गरिमापूर्ण उपस्थिति में राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति जी और आप,
ए त्या तुतुल पुतुल त्या।
नहीं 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 वो आप क्या बोल रहे हो वो समझ में नहीं आ रहा। वो क्या नीचे सबटाइटल भी नहीं है ना?
तो भाई सबसे पहले हमारे पीएम modi, श्री श्री पीएम modi का एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। ये संसद में उन्होंने खड़े होकर स्पीच दी थी, उसका एक पार्ट काफी ज्यादा वायरल हो रहा है, जहां पर हमारे modi जी कह रहे हैं कि चीटिंग जो है कितनी खराब चीज है। जी हां, ये हंस हंस के लोटपोट होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये कोई मजाक की बात नहीं। कई लोग इसको शायद जोक समझ लेंगे कि modi जी चीटिंग के ऊपर ज्ञान पेलने का काम कर रहे हैं, लेकिन ऐसा हुआ है। मैं आपको इस वीडियो को तो दिखाना चाहता हूं, ये बहुत स्पेशल वीडियो है, लेकिन आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप खाना वाना खा रहे हैं, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं, तो इस वीडियो में अमित शाह को मत देखना, नहीं तो आपको यहां पर उल्टियां आ जाएंगी, उल्टी की नदियां बह जाएंगी। जरा देखो इसको।
पहले तो क्लासरूम में भी कोई अगर चोरी करता था, किसी की कॉपी करता था, तो वो भी दस दिन तक अपना मुंह किसी को दिखाता नहीं था।
अरे क्लासरूम में कोई किसी की चीटिंग करता था, कॉपी करता था, वो अपना मुंह दस दिन तक किसी को नहीं दिखाता था, लेकिन यहां पर मोटा भाई क्या कर रहे हैं? ये मुंह दिखाने लायक हरकतें हैं या फिर नहीं है? भाई इनके लिए एक स्पेशल प्राइवेट स्वच्छ भारत अभियान चलाया जाना चाहिए ऐसी हरकतों की वजह से। और ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ है, मोटा भाई की पहले भी ऐसी वीडियो सामने आ चुकी है जहां पर वो अपनी नाक साफ कर रहे हैं कैमरा के ऊपर और इधर उधर अपना माल मसाला चिपकाने का काम कर रहे हैं। I know आप में से बहुत सारे लोग इस वीडियो क्लिपिंग को देखकर डिस्गस्ट हो चुके होंगे, लेकिन यार ये जितना डिस्गस्टिंग था, इससे ज्यादा डिस्गस्टिंग तो हमारे देश के कुछ नेताओं की हरकतें होती हैं, तो ज्यादा डिस्गस्ट होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसी के साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और एक और आपको दिखाना चाहूंगा, modi जी से रिलेटेड एक और न्यूज निकलकर सामने आई है, जहां पर यह पता चला है कि अब एक स्टूडेंट डिसाइड करेगा कि उसका एग्जाम में एग्जामिनर कौन होने वाला है। सोच रहे होगे आप कि मैं क्या बोल रहा हूं, आपको भी समझ में आ जाएगा आपकी स्क्रीन के ऊपर। लोकसभा चुनाव से पहले नए चुनाव आयुक्त पर मंथन आज होने वाला है, यानी कि modi जी आज एक मीटिंग में हिस्सा लेने वाले हैं जहां पर वो आज डिसाइड करेंगे कि नया इलेक्शन ऑफिसर कौन बनने वाला है। इसीलिए मैंने कहा था कि अब स्टूडेंट डिसाइड करेगा कि एग्जामिनर कौन होने वाला है उसके एग्जाम का। अब जब स्टूडेंट ही डिसाइड करेगा कि एग्जामिनर कौन है तो स्टूडेंट डेफिनेटली फेल तो यहां पर नहीं होने वाला। वैसे अगर आपके हिसाब से स्टूडेंट्स यहां पर खुद अपना एग्जामिनर डिसाइड करने लगे तो क्या कभी भी यहां पर फ्री एंड फेयर एग्जामिनेशन हो पाएगा? बताओ मुझे, कॉमन सेंस वाली बात है। लेकिन जरा इस खबर को भी एक बार देख लेते हैं, थोड़ा सा गौर से पढ़ लेते हैं। निर्वाचन आयुक्त पद के उम्मीदवार के चयन के लिए पीएम modi करेंगे आज बैठक। तीन सदस्य निर्वाचन आयोग में चौदह फरवरी को चुनाव आयुक्त अनूप चंद्र पांडे के रिटायर होने के बाद एक पद खाली हो जाएगा और उसी के लिए नए बंदे की रिक्रूटमेंट यहां पर करी जा रही है। अब वैसे तो सुनने में ही काफी ज्यादा हैरान कर देने वाली खबर है, लेकिन इसकी और ज्यादा डिटेल मैं आपको बताना चाहता हूं कितना इंपॉर्टेंट होता है एक इलेक्शन ऑफिसर, तीन इलेक्शन ऑफिसर्स होते हैं और कोई भी अगर बड़ा मैटर होता है, जैसे कि अगर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन कहीं किया जाता है, चाहे उसमें पीएम खुद भी इन्वॉल्व क्यों ना हो, तो तीनों इलेक्शन कमिश्नर जो हैं बैठकर उस मैटर के ऊपर वोटिंग करने का काम करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर डिसीजन लिया जाता है। 2019 के भी चुनाव में सेम चीज हुई थी, मोदी जी ने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन किया था, उसके बाद तीन इलेक्शन कमिश्नर की जो है टीम बैठी थी और वहां पर वोटिंग के बाद मोदी जी को क्लीन चिट दी गई थी। लेकिन उस टाइम पर भी वोटिंग के अंदर एक इलेक्शन कमिश्नर ऐसे थे जिन्होंने मोदी जी के अगेंस्ट वोट किया था और उस टाइम पर मोदी जी को क्लीन चिट तो मिल गई थी, लेकिन ये सब चीजें रिकॉर्ड्स में जाती हैं और ये हमेशा के लिए रिकॉर्ड्स में ही रहती हैं। वैसे रिसेंटली चंडीगढ़ मेयर इलेक्शंस में जो हुआ, अनिल मासी को कहीं मोदी जी यहां पर नया इलेक्शन ऑफिसर ना बना दे, इतनी कृपा ना कर दे उनके ऊपर। इसी के साथ आगे बढ़ना चाहता हूं, एक और ट्रेंडिंग खबर आपको दिखाना चाहता हूं। उत्तराखंड की असेंबली में एक यूनिफॉर्म सिविल कोड का बिल लाया जा रहा है, पेश कर दिया गया इसको, और हो सकता है एक दो दिन में ये बिल जो है क्लियर भी हो जाए। लेकिन आपको बताना चाहता हूं इसके बारे में सबसे ज्यादा चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि इसमें पता चला है कि लिव इन रिलेशनशिप्स का अब उत्तराखंड में अगर आप रहते हो तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। खबर में बताया गया कि उत्तराखंड विधानसभा में पेश हुआ यूसीसी अब राज्य में लिव इन रिलेशनशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा अनिवार्य। साथ में इसे खत्म करने के लिए भी रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी होगा। अगर लिव इन पार्टनर में से किसी की भी उम्र 21 साल से कम होती है तो माता पिता को भी इसकी सूचना दी जाएगी। मतलब यार वैसे आजकल प्यार करना जो है एक सजा के बराबर हो चुका है, उसके बाद उस सजा के लिए भी एक और सजा दी जाएगी। मतलब ये चल क्या रहा है यहाँ पे। और भैया लिव इन रिलेशनशिप का जो हिट रेट है वो तो वैसे ही काफी ज्यादा कम है। मतलब बंदे का लिव इन रिलेशनशिप स्टार्ट होगा, उसके बाद वो अपना जब रजिस्ट्रेशन कराने जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं, तब तक ब्रेकअप भी हो चुका हो। इसका ड्राफ्ट है जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर मैं यहां पर रख रहा हूं। इसमें बताया गया है कि किस तरीके से पनिशमेंट मिल सकती है तीन महीने की या फिर दस हजार रुपए की यहां पर एक पनिशमेंट मिल सकती है अगर आपने इस तरीके से रजिस्टर नहीं कराई अपनी लिव इन रिलेशनशिप को। इसमें काफी सारे लोगों की प्रतिक्रिया निकल कर भी आ रही है, लेकिन इसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है हेमा मालिनी जी की प्रतिक्रिया, क्योंकि जो बसंती जी हैं उन्होंने कुछ ऐसी बात बोली है जो अपने आप को ही कॉन्ट्रोडिक्ट वो कर रही हैं। अपने स्क्रीन पर इसको देखिए। On UCC bill in Uttarakhand Assembly, BJP MP Hema Malini says, we are very happy. It is a good news for women, irrespective of Hindu, Muslim, Christian or Sikh. They were deprived of many things for last so many years. I am proud that our government did this. वैसे जिन लोगों को नहीं पता है कॉन्टेक्स्ट के लिए बता देना चाहता हूं, ये अपने आप में काफी बड़ा जोक है क्योंकि हेमा मालिनी ने धर्मेंद्र से शादी करने के लिए इस्लाम धर्म में कन्वर्ट किया था, क्योंकि हिंदुइज्म के हिसाब से वो धर्मेंद्र से शादी नहीं कर सकती थी as Dharmendra was already married. और आज वही बसंती चाची जो है वो यूनिफॉर्म सिविल कोड के ऊपर ज्ञान बिखेरने का काम कर रहे हैं। भाई इसको कहते हैं हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। वैसे इसी के साथ यूनिफॉर्म सिविल कोड में हलाला के बारे में भी बात करी गई है और हलाला के ऊपर पूरी तरीके से बैन लगाया गया है उत्तराखंड के अंदर। इसको लेकर के यहां पर एक पनिशमेंट भी डिसाइड करी गई है और मेरे हिसाब से काफी अच्छा स्टेप है। लेकिन दिमाग में मेरे ये आ रहा है कि इससे पहले अभी तक ये स्टेप लिया क्यों नहीं गया था? क्या इसके ऊपर राजनीति करना एक पर्पस था? इसी के साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और अब बात करना चाहूंगा ईडी की सीडीओ के बारे में। जी हां, आप जिसको समझते हैं ईडी, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट इधर उधर छापे मारने का काम करती है, वो ईडी जो है सीडियाँ बनाने का काम करती है, वो भी बिना ऑडियो की सीडियाँ, सिर्फ वीडियो नजर आता है, ऑडियो सुनाई में नहीं पड़ता है। यहाँ पे आम आदमी पार्टी ने एक एक्सपोजे किया ईडी के ऊपर और यह बताया है कि ईडी जो है वो सीसीटीवी फुटेज से छेड़छाड़ करती है। सीसीटीवी फुटेज जब उनसे मांगी जाती है तो वीडियो तो प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन ऑडियो को डिलीट कर दिया जाता है। पूरा मैटर जरा समझ लो एक बार, बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब मैं आपको एक ऐसा फैक्ट बताने वाली हूं जिससे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक सरकारी गवाह से ईडी में आमना सामना करवाया गया। उस आमने सामने में सवाल जवाब हुए, स्टेटमेंट्स दी गई, अक्यूज्ड द्वारा दी गई, सरकारी गवाह द्वारा दी गई। इस पूरी प्रक्रिया में उस कमरे में एक सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ था। ये पूरी प्रक्रिया सीसीटीवी कैमरा की निगरानी में हुई। लेकिन जब वो स्टेटमेंट कोर्ट में जमा कराई गई तो अक्यूज्ड ने देखा कि जो बात कमरे के अंदर हुई थी और जो बात कागज पर आई है वो दोनों अलग-अलग हैं। और इसीलिए इस केस के उस अक्यूज्ड ने सीसीटीवी फुटेज के लिए एप्लीकेशन डाली। और आपको पता है, जब ईडी ने वो फुटेज दी तो उन्होंने उस फुटेज का ऑडियो डिलीट कर दिया। और ना सिर्फ उस एक मैटर में, आम आदमी पार्टी के पास विश्वसनीय सूत्रों से ये खबर है कि जब से ये एक्साइज पॉलिसी का इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ है, पिछले डेढ़ साल की सारी इंटेरोगेशन, सारे सवाल जवाब जो हुए हैं ईडी में, सबकी ऑडियो फुटेज को डिलीट कर दिया गया है इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट द्वारा, ईडी द्वारा। ये क्या दिखाता है कि जो एक तो रिकवरी नहीं हुई, सबूत नहीं मिला, और जो स्टेटमेंट्स थी, जो एकमात्र आधार थी ईडी के केस का, वो सारी स्टेटमेंट्स भी फर्जी हैं। क्योंकि अगर स्टेटमेंट फर्जी नहीं होती तो आपको ऑडियो डिलीट करने की क्या जरूरत थी।
अब यहाँ पर जिस अक्यूज के बारे में बात करी जा रही है वो यहाँ पर शायद संजय सिंह है, क्योंकि दो तीन दिन पहले संजय सिंह ने भी सेम बात बोली थी जब उनकी कोर्ट में पेशी करी जा रही थी कि ईडी ने सबूतों को मिटा दिया है, ऑडियो को डिलीट कर दिया है सीसीटीवी फुटेज में। अब इस मैटर में ईडी की तरफ से भी एक बात निकल कर आई कि हमने ऐसा कुछ भी नहीं करा है, इनफैक्ट हमने जो है ऑडियो वीडियो की जो रिकॉर्डिंग है वो 2023 से ही शुरू करी है। लेकिन इसमें भी ईडी काफी बुरी तरीके से फंसती हुई नजर आ रही है, क्योंकि अब आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि दिसंबर 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात का ऑर्डर दे दिया था कि जो अक्यूज्ड है उसके पास राइट है एक ऑडियो और वीडियो फुटेज प्राप्त करने का ईडी से। जो गवाह के बयान है, जो अक्यूज्ड के बयान है, उन सारी चीजों का ऑडियो वीडियो फुटेज वो प्राप्त कर सकते हैं यहां पर अक्यूज्ड। लेकिन 2020 के इस जजमेंट के बावजूद भी ईडी ने इस चीज का पालन नहीं किया और 2023 में ऑडियो और वीडियो को रिकॉर्ड करना शुरू किया है। मतलब या तो ईडी यहां पर झूठ बोल रहे हैं और उन्होंने ऑडियो को डिलीट करने का काम किया, और अगर ईडी यहां पर सच बोल रहे हैं और उन्होंने 2023 से ही ऑडियो वीडियो यहां पर रिकॉर्ड करने शुरू करे हैं, सीसीटीवी फुटेज बनानी शुरू करी है, तो ये सुप्रीम कोर्ट के एक बहुत बड़े ऑर्डर का यहां पर अवमानना इसको बताया जा रहा है, जिसमें ईडी को लपेटने की पूरी पूरी कोशिश चल रही है। मतलब करते कराते ईडी की ही सीढ़ियां बनती जा रही हैं। वैसे सोशल मीडिया पे इसके ऊपर मजाक भी बहुत ज्यादा चल रहा है, ईडी को बहुत बुरी तरीके से ट्रोल किया जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि ईडी अब वीडियो एडिटिंग करना शुरू कर चुकी है क्या, और कई लोग तो ये भी कह रहे हैं इनफैक्ट कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि बीजेपी IT cell की जो वीडियोस हैं वो भी ईडी बैठकर यहां पर एडिटिंग करने का काम करता है। इनफैक्ट मेरे दिमाग में तो ये आ रहा है कि कहीं वो गैस सिलेंडर वाला जो कैंपेन एड है वो ईडी ने तो नहीं बनाया। इसी के साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और एक और खबर आपके सामने रखना चाहूंगा। इलेक्शन कमीशन, निष्पक्ष इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक न्यूज निकल कर आई है कि अजीत पवार को एनसीपी का नाम और सिंबल मिल चुका है। अरे वही अजीत पवार यार जिनको मोदी जी ने सत्तर हजार करोड़ के स्कैम में लिप्त हैं, ये है वो है, थोड़े दिन पहले ही कहा था, उसके बाद उन्हीं को डिप्टी सीएम बना दिया था महाराष्ट्र का। वैसे आपका सिनेरियो देखा जाए तो पूरी तरीके से क्लियर है। यहां पर महाराष्ट्र के अंदर बीजेपी ने पहले तो शिवसेना को पूरी तरीके से हाईजैक करने का काम किया, उसके बाद एनसीपी को भी उसी तरीके से हाईजैक किया गया, उनका नाम और सिंबल एक तरीके से अपने ही बंदे को थमा दिए हैं, उसके बाद पपेट की तरह नचाया जाएगा और महाराष्ट्र के वोटर्स को चूना लगा दिया गया। मुबारक हो इसके लिए महाराष्ट्र के वोटर्स को। लेकिन इसके बीच में निकल के एक सवाल यह भी खड़ा होता है कि अगर आप मेन बंदे को पार्टी से निकाल दो तो वो मेन बंदा पार्टी है या फिर पार्टी उसके बिना ही मेन पार्टी रहती है। जैसे कि अगर आज के डेट में मोदी जी को बीजेपी से बाहर निकाल दिया जाए तो मोदी जी की वैल्यू क्या खत्म हो जाएगी? डेफिनेटली नहीं। इस टाइम पर बीजेपी की वैल्यू मोदी जी से है और सेम लॉजिक यहां पर अप्लाई होता है शरद पवार और उद्धव ठाकरे के लिए भी। इसके साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और एक और वायरल वीडियो आपको दिखाना चाहूंगा। जगदीप धनखड़ जो है हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट, वैसे तो ये और लोगों को सस्पेंड करते रहते हैं, डांटते पीटते रहते हैं, लेकिन इनको किसी ने डांट दिया है वो भी पार्लियामेंट के अंदर। और ये कौन है? जया बच्चन, समाजवादी पार्टी की राज्यसभा एमपी, और इन्होंने जगदीप धनखड़ को भाई बहुत बुरी तरीके से फटकारने का काम किया। वीडियो को देखो।
डेप्यूटी चेयरपर्सन के लिए बहुत रिगार्ड है और आज से नहीं बरसों से उनकी बहुत इज्जत करती हूँ। उनके बारे में हमने कुछ नहीं कहा। ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आप कहेंगे हम बैठ जाएंगे, डेप्यूटी चेयरमैन कहेंगे हम बैठ जाएंगे, मगर कोई और सदस्य हाथ हिला के अगर हमें बोले तो हम नहीं मानेंगे। This is our right to question. You tell us कि ये सवाल नहीं ले सकते, there are problems, we'll take it later. We understand, we are not school children, but treat us respectfully.
Point made.
Thank you.
Sir deputy.
मतलब जया बच्चन ने यहां पर जगदीप धनखड़, हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट को वही ट्रीटमेंट दे दिया जो वो अक्सर पैप्स को देती हैं जब वो बिना बताए जया बच्चन जी की फोटोज खींचने का काम करते हैं। बीजेपी वाले सबके ऊपर नथुड़े फोड़ने का काम करते हैं, लेकिन यहां पर बीजेपी वालों के ऊपर ही नथुड़े फोड़ने का काम कर दिया जया बच्चन आंटी ने। वैसे जया बच्चन की ऐसी वीडियोस को देखने के बाद ना मुझे तो ये लगता है कि अमिताभ बच्चन को भी घर में ऐसी फटकार पड़ती होगी। इसी के साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और बात करना चाहूंगा अब इंटरनेशनल डंका के बारे में। बहुत बड़ी डंका वाली न्यूज निकलकर सामने आई है, विश्व गुरु बन गए हैं मित्रों। अपने स्क्रीन पर इसको देखिए, Indian origin student found dead in US park, fifth incident in this year. एक साल के अंदर पांचवी बार ऐसा हुआ है जब एक इंडियन स्टूडेंट की हत्या या फिर उसकी मृत्यु की खबर निकल कर आई है अमेरिका के अंदर से। इसके अलावा एक और आपको दिखाना चाहता हूं खबर, ये भी काफी अपने आप में शॉकिंग है। Attacks on Indian students are increasing recently in the US. Syed Mazahir Ali from Telangana got injured after three men attacked him in Chicago. बाकायदा एक वीडियो निकल कर आई है इस तेलंगाना के नौजवान की जिसको दौड़ा दौड़ा के पीटने का काम किया गया शिकागो में। और यहां पर भैया बात करी जाती है विश्वगुरु बन गए हैं, इंटरनेशनल डंका बज रहा है। इंटरनेशनल डंका वाले चाचा आखिरकार इन सब खबरों के बारे में बात क्यों नहीं करते और हमारे देश की मीडिया सांप सूंघ जाता है इनको। इसी के साथ एक और बहुत बड़े डंके वाली न्यूज देख लो इसको भी अपने स्क्रीन के ऊपर। 22,300 Gujarati surrender passport in last four years. Number of Ahmedabadis who relinquished Indian citizenship has doubled in last three years. मतलब मॉडल स्टेट गुजरात के लोग, जहां पर मोदी जी सालों साल राज करके आए हैं और अभी भी गुजरात के लोग दिल फेंक के मोदी के ऊपर वोट करने आते हैं, वो लोग जो है सबसे ज्यादा इंडियन सिटीजनशिप को छोड़ने का काम कर रहे हैं। बाईस हजार तीन सौ लोग ऐसे हैं जिन्होंने पिछले चार सालों में इंडियन सिटीजनशिप छोड़ी है और इंडियन सिटीजनशिप इसलिए छोड़ी है क्योंकि वो बाहर के नागरिक बन गए हैं। अरे भैया बाहर के नागरिक क्यों बन रहे हो जब यहां पर तुम्हारे मोदी जी ही पूरा न्यू इंडिया बनाने पे लगे हुए हैं। इसका मतलब साफ है कि मोदी जी पूरे इंडिया को चाहे कुछ भी बोले, लेकिन गुजराती लोगों को मोदी जी की असलियत पता है और ये जुमलेबाजी से वो लोग अच्छी तरीके से वाकिफ है, इसलिए यहाँ की सिटीजनशिप छोड़ के बाहर जा रहे हैं। इसी के साथ इस वीडियो को ही खत्म करना चाहूंगा और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात मैं बोलना चाहूंगा, कल मैंने बताया था कि मेरा जन्मदिन है और बहुत सारे लोगों ने मुझे विश किया। मैं कुछ लोगों को तो रिप्लाई कर पाया, लेकिन यार इतने सारे कमेंट्स थे कि ह्यूमनली मेरे लिए इम्पॉसिबल था सबको रिप्लाई करना, लेकिन एक बार में सबको मैं दिल से थैंक यू बोलना चाहता हूं। आप लोगों की वजह से ही मेरा बर्थडे अच्छा मना, अच्छी चीजें हुई, अच्छी चीजें मेरे अराउंड थी, गुड वाइब्स मेरे अराउंड थी और सब चीजें जो है आपकी वजह से ही पॉसिबल हैं। आशा करता हूं कि आने वाले टाइम में भी आपका प्यार मेरे ऊपर इसी तरीके से बना रहेगा। अभी के लिए इस वीडियो को खत्म करूंगा और अगर जितना ज्यादा प्यार बना ही हुआ है तो Subscribe करके बेल आइकन भी दबा दो। बाय।